Hello everyone, uh, today we are going to start chapter 10 of class 6, Get the Fish Out of the Water. So, सबसे पहले इस चैप्टर के अंदर हम लोग ये देखेंगे कि हमारा मेन टॉपिक क्या-क्या है, हम लोग इसमें पढ़ने वाले हैं। सो, पहला टॉपिक है इसमें क्लासिफिकेशन ऑफ वर्ड्स और दूसरा क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स। तो सबसे पहले जो है हम लोग क्लासिफिकेशन ऑफ वर्ड्स यहाँ पे पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, क्लासिफिकेशन ऑफ वर्ड्स में इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं सबसे पहले देखते हैं। देखिए, जो हमारा चैप्टर नेम है get the fish out of the water, इसका क्या मतलब है? देखिए, यदि किसी भी तालाब में कोई एक मछली, अ, बैड फिश जो है यदि आ जाए तो वो पूरे, उस पूरे तालाब को गंदा कर देती है। तो इसीलिए इस तरह की किसी भी पॉन्ड में यदि, अ, बहुत सारी फिशेस हैं तो उसमें से एक फिश को, गंदी जो बैड फिश है उसको बाहर निकालना हमारा क्या कहलाता है, get the fish out of the water. अब देखिए, same in the same way classification of words में हम लोग किस तरह के क्वेश्चन फेस करेंगे। देखिए, हमारे पास चार वर्ड्स गिवन होंगे, उसमें से तीन वर्ड किसी ना किसी तरीके से एक दूसरे से रिलेट हो रहे होंगे, ठीक है, या कहते हैं लाइक वर्ड होंगे, यानी कि सिमिलर वर्ड होंगे, और एक वर्ड जो होगा वो उस कैटेगरी में, अ, मैच नहीं करेगा, तो उसको हमें फाइंड आउट करके बताना होता है। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन लेके देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर वन है सेलेक्ट द ऑड वन। देखिए, सेलेक्ट द ऑड वन का मतलब ये है कि चार वर्ड्स जो भी गिवन है उसमें से कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि ऑड है। देखिए, सबसे पहले मैं क्वेश्चन लिख दूं, first eyes, B second word nose, C third word hands and fourth is oats.
चलिए यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है ये कह रहा है कि select the odd one. Okay, यानी कि सबसे पहले हमें ध्यान से इन चारों वर्ड्स को देखना है जो हमें गिवन है, और इन फोर वर्ड्स में तीन जो हैं कहीं ना कहीं किसी ना किसी एक तरीके से एक दूसरे से रिलेट हो रहे होंगे और एक वर्ड जो है उस कैटेगरी में नहीं होगा तो उसको वो हमारा आंसर हो जाएगा। जैसे देखते हैं यहाँ पे, देखिए आईज है, nose, hands and oats given है। ओके, तो सबसे पहले तो यहाँ पे ये है कि हमें इन सभी वर्ड्स का मीनिंग पता होना चाहिए। तो देखिए आईज, नोज और हैंड, ये सभी, ये तीनों वर्ड्स कैसे हैं, हमारे ऑर्गन के नेम है। बॉडी के बॉडी पार्ट्स में जो ऑर्गन होते हैं उनका नाम है ये तीनों। और ओट्स क्या है, ये एक फूड आइटम, ठीक है, जो कि खाने के लिए यूज करते हैं। तो देखिए ये तीनों एक कैटेगरी में है, ये क्या है, इससे अलग है, इसलिए ओट्स क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑड वन कौन सा हुआ, ऑप्शन डी ओट्स, ठीक है। इसके बाद एक दूसरा क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। देखिए क्वेश्चन नंबर टू, अगेन हमारे पास यहाँ पे फोर वर्ड्स होंगे एंड हमें ऑड वन सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट the odd one. देखिए ऑप्शन ए है चॉक, ऑप्शन बी है पेन, ऑप्शन सी है पेंसिल एंड ऑप्शन डी है ब्लैक बोर्ड। चलिए यहाँ पे फाइंड आउट करने की कोशिश कीजिए कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि इन चारों वर्ड्स में से एक वर्ड जो होगा वो किसी ना किसी तरीके से ऑड वर्ड होगा, ठीक है। इसका क्या मतलब है, वो तीन वर्ड इसमें से एक दूसरे से रिलेट हो रहे होंगे लेकिन जो चौथा वर्ड होगा वो रिलेट नहीं होएगा। चलिए देखते हैं क्या क्या है। चौक, चौक किस लिए यूज होता है, बोर्ड पे लिखने के लिए, राइट ना, ब्लैक बोर्ड पे चौक से लिखा जाता है। इसके बाद पेन, पेन भी क्या है, पेन भी राइट करने के लिए यूज किया जाता है। पेन से भी हम लिखते हैं, पेंसिल से भी क्या करते हैं हम लोग, राइट करते हैं। क्या देखिए ये तीनों वर्ड जो स्टार्टिंग के हैं ये यूज किए जाते हैं किस पर्पज से, कोई ना कोई चीज़ राइट करने के लिए। बट ये ब्लैक बोर्ड जो है इससे हम राइट नहीं करते हैं, इसके ऊपर राइट करते हैं।
है ना। तो इसीलिए ये तीन तो राइट करने के लिए यूज होते हैं, इनसे लिखा जाता है इन तीन वर्ड से, चौक से, पेन से और पेंसिल से, लेकिन ब्लैक बोर्ड से आप लिख नहीं सकते, उसके ऊपर लिखा जाता है। इसलिए यहाँ पे जो ऑप्शन डी है ये क्या होगा, हमारा ऑड वर्ड होगा यहाँ पे, ठीक है। तो, अ, ये हमारे दो क्वेश्चन रहे, दो तीन क्वेश्चन और भी देखेंगे इसमें, सो that कि आपको एक क्लियर कॉन्सेप्ट मिल जाए। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। सेलेक्ट द ऑड वन या फिर ऑड वर्ड्स। देखिए थर्ड क्वेश्चन है, थर्ड क्वेश्चन का फर्स्ट वर्ड है मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स। दूसरा वर्ड है अरिथमेटिक, तीसरा वर्ड है अलजेब्रा एंड चौथा वर्ड है ज्योमेट्री। चलिए फिर से इसको करने की कोशिश करते हैं। देखिए क्या है, यहाँ पे अगेन चार वर्ड्स हमें गिवन है और इसमें से तीन वर्ड जो हैं किसी ना किसी तरीके से वो एक दूसरे से रिलेट हो रहे होंगे, लेकिन जो चौथा वर्ड होगा वो उससे रिलेट नहीं होगा, वो हमारा ऑड वर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं मैथमेटिक्स क्या है जी, एक सब्जेक्ट का नाम है, है ना। अरिथमेटिक क्या है, ये एक टॉपिक नेम है, किसके अंदर आता है जी, मैथमेटिक्स के अंदर ही, ठीक है। इसके बाद अलजेब्रा क्या है, अलजेब्रा भी एक टॉपिक नेम है, राइट। ज्योमेट्री क्या है, ज्योमेट्री भी मैथमेटिक्स का ही एक पार्ट है, एक टॉपिक नेम है, है ना। यानी कि मैथमेटिक्स जो एक, अ, होल सब्जेक्ट है जिसके अंदर में अरिथमेटिक, अलजेब्रा, ज्योमेट्री ये सारे टॉपिक पढ़े जाते हैं, राइट। यानी कि ये तो मैथमेटिक्स के टॉपिक हैं, ये सब्जेक्ट इसका उसका नाम है, राइट ना। यानी कि ये तीनों के तीनों टॉपिक हैं मैथमेटिक्स के, ये क्या है, सब्जेक्ट का नाम है। तो इसलिए जो फर्स्ट वर्ड है ये क्या हो जाएगा हमारा, ऑड वर्ड कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है। इसी तरह से सारे क्वेश्चन हम लोग इसमें करेंगे। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर।
Select the odd one. देखिए next question, option A triangle, option B square, option C circle and option D rectangle. चलिए इन सभी, अ, ये चारों ऑप्शन जो हैं ज्योमेट्रिकल शेप हैं जो कि आप लोग स्टडी कर चुके हो। तो देखिए ट्रायंगल कैसा होता है जी, किस चीज़ से मिलके बना होता है? तो ट्रायंगल जो है लाइन सेगमेंट से मिलके बना होता है जिसकी तीन साइडें होती हैं, आपको पता है, राइट। स्क्वायर का है, क्या है? स्क्वायर भी लाइन सेगमेंट से मिलके बना होता है एंड इसके सभी साइडें इक्वल होती हैं। इसके बाद रेक्टेंगल की बात करते हैं, रेक्टेंगल भी लाइन सेगमेंट से मिलके बना होता है, राइट ना। उसकी साइड्स जो है एक स्ट्रेट लाइन होती हैं। सर्कल क्या है, देखिए सर्कल बिल्कुल गोल होता है, है ना, यानी कि कर्व्ड लाइन से बन, मिलके बना होता है। ओके, तो देखिए अब आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा क्या है, ट्रायंगल, स्क्वायर एंड रेक्टेंगल, ठीक है। ये इनका जो, अ, इनकी जो साइड्स होती हैं वो क्या है, एक स्ट्रेट लाइन से मिलके बनी होती हैं। देखिए स्ट्रेट लाइन से मिलके बनी, राइट। लेकिन जो सर्कल है ये सर्कुलर आर्क से बना होता है, राइट। इसमें कोई भी स्ट्रेट साइड इसकी नहीं होती है, तो इसलिए इन चारों वर्ड्स में से हमारा सर्कल क्या हो जाएगा, ऑड वर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सर्कल क्या हो गया हमारा, आंसर हो गया सर्कल, यानी ऑप्शन सी, ठीक है। तो इसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन में डिफरेंट डिफरेंट, अ, लॉजिक इसमें अप्लाई होगा और उसके बिहाफ पे आपको इस तरह के सारे क्वेश्चंस करने हैं। चलिए एक और क्वेश्चन मैं बता देता हूँ, question number 5, classification of words में। देख इसको आपको ट्राई करना है। ऑप्शन ए है ऑड वन, ऑड वर्ड हमें फाइंड आउट करना है। ऑप्शन ए है कलर्स, ऑप्शन बी है ग्रीन, ऑप्शन सी है ऑरेंज, ऑप्शन डी है पिंक। हम्म, चलिए अगेन यहाँ पे देखते हैं कौन सा हमारा आंसर होगा, कौन सा ऑड वर्ड होगा यहाँ पे। तो देखिए सबसे पहले पहला जो वर्ड है ये कलर्स है, है ना, यानी कि इसके अंदर बहुत सारे कलर आते हैं, है ना। ओके, ग्रीन क्या है, ये भी एक कलर है लेकिन एक इंडिविजुअल कलर है, है ना। ग्रीन कलर का मतलब ये कि वो ग्रीन कलर का ही होगा, राइट। बट इस कलर, कलर यदि कोई बोलता है तो क्या है, उसमें बहुत सारे वेराइटी ऑफ कलर आ सकते हैं। तो ग्रीन एक स्पेसिफिक कलर का नाम हो गया। Orange is also a specific name of a colour, right ना, ऑरेंज कलर है ना। पिंक भी क्या है, एक स्पेसिफिक कलर का नाम है, लेकिन कलर क्या है, इसके अंदर बहुत सारे कलर आ सकते हैं। कलर कहने का मतलब है कि बहुत सारा कलर हो सकता है उसके अंदर, राइट ना। लेकिन ये जो तीन वर्ड्स हैं ये स्पेसिफिक कलर के नेम है, सो इसलिए ये तीनों वर्ड्स जो हैं एक कैटेगरी में होंगे और यहाँ पे जो कलर्स है ये क्या होगा हमारे लिए, ऑड वर्ड होगा, ठीक है। तो इसलिए हमारा जो आंसर होगा क्या होगा, option A, option A colours, ठीक है। तो I hope कि आपको क्लासिफिकेशन ऑफ वर्ड्स ये जो, ये जो टॉपिक है आपको समझ में आया होगा, और इस पे और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि आपको खुद से करना है, ट्राई करना है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक हम लोग आज देखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, नेक्स्ट टॉपिक है classification of numbers, classification of numbers. चलिए, सो क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स में क्या होगा, तो यहाँ पे फिर से हम लोग ध्यान से देखेंगे क्या है। क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स में हमें अगेन चार नंबर गिवन होंगे या फिर पेयर्स में चार पेयर्स गिवन होंगे नंबर्स के, ठीक है। और उसमें से हमें ये बताना होगा कि उन चारों वर्ड्स में से एक वर्ड कौन सा है जो उस कैटेगरी में नहीं आता। मतलब तीन वर्ड जो हैं एक दूसरे से रिलेट हो रहे होंगे या एक सेम कैटेगरी में फॉल कर रहे होंगे, लेकिन एक वर्ड उसमें नहीं आएगा, तो वो हमारा ऑड वर्ड कहलाएगा। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन। सबसे पहले देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारे पास, question number one, select the ऑड नंबर या फिर ऑड वन, ठीक है। चलिए ऑप्शन ए देखते हैं क्या है यहाँ पे। ऑप्शन ए है फोर, ऑप्शन बी है एट, ऑप्शन सी है सिक्सटीन, ऑप्शन डी है, ऑप्शन डी है नाइन। चलिए यहाँ पे ट्राई करते हैं कि इसमें से ऑड कौन सा होगा। चलिए देखते हैं। देखिए नंबर्स में बहुत सारे टेक्निक यहाँ पे यूज़ होंगे, राइट ना। जैसे अ, हो सकता है किसी नंबर का क्यूब लिखा गया हो, ये सारे नंबर्स हैं ना, इसमें से तीन क्यूब लिखे गए हैं, एक क्यूब ना हो, है ना। हो सकता है तीन प्राइम नंबर दे दे, एक प्राइम नंबर ना दे, ठीक है। हो सकता है कि किसी का स्क्वायर प्लस वन करके दे दे, प्लस, अ, स्क्वायर माइनस वन करके दे दे, cube minus one, cube plus one करके दे दे। तो हमें ये सारी, अ, जो टेक्निक है उनको अप्लाई करके देखना होता है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि क्या टेक्निक यहाँ पे क्या लॉजिक अप्लाई किया गया है। तो देखिए सबसे, अ, पहला नंबर जो है ये फोर है और टू का स्क्वायर है, राइट। देखते हैं टू स्क्वायर क्या होता है, फोर होता है ना। इसके बाद एट देखिए ये किसी का स्क्वायर नहीं होता है, राइट। सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, फोर का। फोर स्क्वायर को हम लोग सिक्सटीन लिख सकते हैं, राइट ना। And nine is again here square of three, ठीक है। यानी कि ये तीन नंबर जो हैं फोर सिक्सटीन नाइन, ये स्क्वायर किसी ना किसी नंबर के स्क्वायर हैं, लेकिन जो एट है ये एक स्क्वायर नंबर नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे कौन सा ऑड होगा, ऑप्शन बी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, ठीक है। तो इस तरह से जितने भी नंबर्स आपको गिवन होंगे उनको आपको ट्राई करना है और कोशिश करना है कि वो एक उसमें क्या लॉजिक है किसी भी तीन वर्ड्स के बीच में, है ना, और कौन सा वर्ड या कौन सा नंबर जो है वो ऑड नंबर है। चलिए next question, question number two try करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, Select the odd number, select the odd one, ठीक है। ऑप्शन ए देखिए 23, option B 43, option C 53 and option D 63। चलिए यहाँ पे हमें चार नंबर गिवन है और हमें यहाँ पे ये बताना है कि इन चारों नंबर्स में से ऑड वर्ड कौन सा है, ऑड नंबर कौन सा है। तो सबसे पहले हम लोग लॉजिक फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखिए 23, 23 किससे डिविजिबल होता है क्या? बिल्कुल नहीं, क्योंकि क्या है ये एक प्राइम नंबर, ठीक है। 23 प्राइम नंबर के बारे में आप जानते हैं, प्राइम नंबर ऐसा नंबर होता है जो कि केवल और केवल या तो वो खुद से डिवाइड होता है या फिर 1 से डिवाइड होता है और किसी नंबर से नहीं डिवाइड होता। तो देखिए 23 क्या है, एक प्राइम नंबर है। क्यों? क्योंकि ये या तो 1 से डिवाइड होगा या 23 से, यानी कि ये एक प्राइम नंबर, ठीक है। 43 के बारे में चेक करते हैं। देखिए 43 भी अगेन ये किसी से डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, किसी के टेबल में नहीं आता 43, यानी कि ये भी क्या है, एक प्राइम नंबर है। 53 को चेक करते हैं, 2 से डिवाइड नहीं होगा, 3 से भी नहीं, ये भी एक प्राइम नंबर है, ठीक है। तो 53 क्या है, एक प्राइम नंबर। इसके बाद 63, 63 को चेक करते हैं। देखिए 2 से तो डिविजिबल नहीं है लेकिन 3 से डिविजिबल है। 3 इंटू ट्वेंटी वन सिक्सटी थ्री होता है, राइट ना। आप 63 को यदि ऐसे तोड़ोगे तो देखिए 21 अगेन 3 से 7 टाइम्स, यानी कि इसके फैक्टर बन रहे हैं, है ना। ये 3 से भी डिवाइड होगा, 7 से भी होगा, 21 से भी होगा। तो देखिए यहाँ पे बाकी के ये तीन नंबर जो है ये तीनों प्राइम नंबर्स थे, ये एक कैटेगरी में, और ये जो 63 है ये एक प्राइम नंबर नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो हमारा आंसर है वो क्या हो गया, ऑप्शन डी 63, ठीक है। और यहाँ पे कौन सा लॉजिक अप्लाई हुआ, प्राइम नंबर्स का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अब क्वेश्चन नंबर थ्री होगा हमारा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो है, फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे थ्री is to eight, यहाँ पे पेयर्स में नंबर गिवन है, ठीक है। ऑप्शन बी है six is to thirty five, option C है seven is to fifty, option D है one is to zero. Okay, चलिए अब यहाँ पे हमें इनके बीच में ऑड नंबर्स, ऑड ग्रुप जो है फाइंड आउट करना है यहाँ पे। चलिए देखते हैं, ट्राई कीजिए आप भी। देखिए थ्री से एट बना है, सिक्स से थर्टी फाइव, सेवन से फिफ्टी, वन से जीरो। तो देखिए सबसे पहले हम लोग डिफरेंस निकाल के चेक कर लेते हैं कि क्या डिफरेंस सेम आ रहा है। तो ऐसा नहीं दिख रहा हमें, क्योंकि एट और थ्री, थ्री का डिफरेंस फाइव होता है, सिक्स एंड थर्टी फाइव का डिफरेंस ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, राइट ना। यानी कि डिफरेंस इक्वल नहीं है। कोई और लॉजिक हमें देखना होगा, क्या इसका मल्टीप्लाई करके ये बन रहा है, तो एट जो है थ्री का मल्टीपल नहीं होता है, राइट ना। सिक्स से ये भी मल्टीपल नहीं है, वो भी नहीं है, राइट। लेकिन नियर बाई मल्टीपल है, यानी कि थ्री इंटू थ्री करेंगे नाइन आता है, राइट ना, और माइनस वन, इसको हम लोग लिख सकते हैं। देखिए थ्री में जब आप थ्री से मल्टीप्लाई करके वन सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो एट आ जाएगा। Three into three nine minus one, nine minus one eight, है ना। ओके, यहाँ पे ट्राई करते हैं क्या है। देखिए सिक्स से थर्टी फाइव चाहिए, यानी कि सिक्स का टेबल पढ़ते हैं थर्टी फाइव के नियर, यानी सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, राइट। देखिए six into six thirty six होता है, और उसमें से यदि हम वन सब्ट्रैक्ट कर दें तो क्या आ जाएगा, थर्टी फाइव आ जाएगा। Thirty six minus one thirty five, है ना। यानी कि हम लोग ये कह सकते हैं कि three into three, three square minus one ये नंबर मिल रहा है, सिक्स स्क्वेयर माइनस वन ये नंबर मिल रहा है, राइट। आगे देखते हैं, ये देखिए सेवन स्क्वेयर यानी seven into seven forty nine, seven into seven forty nine, minus one नहीं हो रहा है यहाँ पे, प्लस वन हो रहा है, राइट। तो यहाँ पे फोर्टी नाइन प्लस वन ये फिफ्टी बना रहा है, राइट। देखिए थ्री स्क्वायर माइनस वन था, यहाँ सिक्स स्क्वायर माइनस वन से ये मिला, यहाँ सेवन का स्क्वायर प्लस वन से ये मिला है। आगे वाला चेक करते हैं क्या है। यहाँ देखिए इसको हम लोग लिख सकते हैं क्या, one into one minus one, ठीक है। देखिए वन इंटू वन वन आएगा और माइनस वन सब्ट्रैक्ट कर दोगे जीरो आ जाएगा, यानी कि जो नेक्स्ट नंबर यहाँ पे बन रहा है ये बन रहा है वन स्क्वायर माइनस वन, ठीक है। यहाँ पे जो थर्टी फाइव बन रहा है ये बन रहा है सिक्स स्क्वायर माइनस वन से। यहाँ जो एट बन रहा है ये थ्री स्क्वायर माइनस वन से बन रहा है, राइट। यानी कि ये ए ऑप्शन बी और option D same rule follow कर रहा है, और जो सी है ऑप्शन ये जो है डिफरेंट रूल फॉलो कर रहा है। कैसे? यहाँ पे सेवन स्क्वायर प्लस वन हो रहा है। देखिए पहला जो, जो दो नंबर रिटर्न है यहाँ पे, पहला नंबर का स्क्वायर करके माइनस वन करने पे दूसरा नंबर मिल रहा है। यहाँ भी पहले नंबर का स्क्वायर करके वन सब्ट्रैक्ट करने पे दूसरा नंबर मिला। यहाँ भी पहले नंबर का स्क्वायर करके, लेकिन यहाँ पे ऐड करना पड़ा वन, तब जाके दूसरा नंबर मिला। लास्ट वाले ऑप्शन में देखिए पहले नंबर का स्क्वायर माइनस का वन करने पे सेकेंड नंबर मिला। तो यहाँ पे लॉजिक क्लियर है कि पहले का स्क्वायर माइनस वन करके दूसरा नंबर लिखा गया है सभी में, लेकिन <coughs> एक्सेप्ट ऑप्शन सी, यानी कि ऑप्शन सी में ऐसा नहीं है। इसमें क्या है, पहले नंबर का स्क्वायर प्लस वन किया गया है, तो ऑप्शन सी जो है हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से हमें लॉजिक फाइंड आउट करना होता है यदि कोई भी क्वेश्चन गिवन है तो। तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा हमारा क्या होगा, कौन सा ऑड है, तो इसका लॉजिक ऑप्शन सी का ऑड है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, आई होप कि समझ आया होगा ये। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, देखिए ऑप्शन ए है टू से फोर बनाया गया है। अगेन ऑप्शन बी देखते हैं, फोर से एट बनाया गया है। ऑप्शन सी सिक्स से एटीन बनाया गया है। ऑप्शन डी है एट थर्टी टू। देखिए ये कोई ज़रूरी नहीं है कि इससे ये बन रहा हो, लेकिन इस तरह का कुछ ना कुछ लॉजिक इनके बीच में होगा जिसके बिहाफ पे ये लिखे गए हैं। ठीक है, तो हमें यहाँ पे अगेन फाइंड आउट करना है। तो मेन पॉइंट ये है कि हम लोग कैसे सोचना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अभी अभी एक क्वेश्चन हम लोगों ने देखा कि हम लोग सबसे पहले एडिशन चेक कर लेते हैं कि क्या कुछ, अ, सिमिलर ऐड करके बनाया गया हो, या कुछ सब्ट्रैक्ट करके बनाया गया हो, या कहीं कुछ मल्टीप्लाई किया गया हो, या स्क्वायर का लॉजिक फॉलो हो रहा हो, या क्यूब का लॉजिक फॉलो हो रहा हो। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। पहला जो है टू से फोर यदि हम बात करें तो टू स्क्वायर फोर लिख सकते हैं। नेक्स्ट चेक करते हैं, नेक्स्ट में फॉलो हो रहा है नहीं। फोर का स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन बन जाएगा, यानी कि ये लॉजिक नहीं अप्लाई होगा। ठीक है, आगे देखिए, हम्म, ओके, पहले नंबर का यहाँ पे देखिए, पहले नंबर जो पहला फर्स्ट नंबर है इसका स्क्वायर करते हैं कितना आता है 16, डिवाइड बाई 2 यदि हम कर देंगे तो क्या आ जाएगा 8 ना। ओके, नेक्स्ट में अप्लाई करके देखते हैं। यहाँ पे देखिए 6 का स्क्वायर बाई 2 करके देखते हैं, देखिए 6 स्क्वायर 36 डिवाइड बाई 2 18 आ जाएगा ना। हम्म, यानी कि ये लॉजिक अप्लाई हो रहा है। देखिए दो जगह फॉलो हो गया, क्या, पहले नंबर का स्क्वायर डिवाइड बाई 2, यहाँ देखते हैं 8 का स्क्वायर डिवाइड बाई 2 यानी कि 8 square 64 divide by 2 is equal 32, right. यानी कि पहले नंबर का स्क्वायर करके 2 से डिवाइड किया गया। अब देखिए यदि एक, एक लॉजिक सिमिलर वो यदि 3 ऑप्शंस में सेटिस्फाई कर गया, यानी कि जो फोर्थ वन है वो क्या हो जाएगा, ऑड हो जाएगा। तो देखिए ये जो पहले नंबर पे हम लोग ट्राई कर रहे थे यही वाला नंबर ऑड है। यहाँ पे यदि आप 2 का स्क्वायर करके 2 से डिवाइड करोगे तो ये फोर बाई टू टू बना देगा, राइट ना। यानी कि यहाँ पे किसी और ये जो लॉजिक है ये इस यहाँ पे फॉलो नहीं हो रहा, इसलिए क्या होगा, ये ऑप्शन हमारा ऑड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो पेयर है ये ऑड वन है। चलिए यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो गया, ऑप्शन ए 2 4, ठीक है। I hope कि ये समझ आया होगा। तो इसी तरह से हमें लॉजिक जो है यहाँ पे फाइंड आउट करना होता है और इसके बाद हमें बताना होता है कि कौन सा नंबर इन चारों ऑप्शंस में से ऑड है, ठीक है। चलिए आ-, आइए और भी एक दो क्वेश्चन देखते हैं। हम्म। चलिए क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे आप। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 है, choose the odd one out, odd one out, ठीक है। ऑप्शन देखते हैं, यहाँ पे ऑप्शन है 49, ऑप्शन बी है 85, ऑप्शन सी है 36, ऑप्शन डी है 81, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है आपका I M O level 2 2012-13 में पूछा गया है।
आईएमओ में। चलिए इसको ट्राई कीजिए, इसमें कौन सा ऑड वर्ड होगा वो हमें, ऑड नंबर होगा वो हमें बताना है। चलिए देखिए क्या है इसके अंदर लॉजिक, आप भी ट्राई कीजिए। चलिए 49, 85, 36, 81। हम्म, देखिए फर्स्ट वर्ड जो है ये 49, हमें दिख रहा है कि ये क्या है, 7 का स्क्वायर होता है, राइट, 7 स्क्वायर 49। 85 ये किसी नंबर का स्क्वायर नहीं होता है। हम्म, 36 के बारे में बात करते हैं, ये भी नंबर जो है 6 का स्क्वायर होता है, राइट। 81, 81 भी 9 का स्क्वायर होता है, राइट। यानी कि जो ऑप्शन ए है, सी है, डी है, ये तीनों स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, राइट ना। ये 7 का स्क्वायर है, 6 का स्क्वायर है, 9 का स्क्वायर है, लेकिन 85 किसी नंबर का स्क्वायर नहीं है, यानी कि ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है 85। तो इसलिए यहाँ पे ये लॉजिक फॉलो हो रहा है और इसके भी यहाँ पे 85 जो है क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। इसमें से तीन जो ऑप्शन है वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, बट ऑप्शन बी जो है ये एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है, इसलिए हमारा यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। ठीक है, तो हमें ये सारे लॉजिक यहाँ पे अप्लाई करके इनको, अ, इस तरह के जितने भी क्वेश्चन आएंगे इनको हमें करना है। चलिए एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6, चलिए ऑप्शन ए है 8, ऑप्शन बी है 64, ऑप्शन सी है 84, ऑप्शन डी है 27। चलिए देखते हैं, choose the odd one out, 8, 64, 84 and 27। देखिए इसमें से कौन सा ऑड, ऑड वर्ड है, ऑड नंबर है, कौन सा ऑप्शन। तो देखिए 8 जो है किसी का स्क्वायर होता है क्या? नहीं, यानी कि 8 स्क्वायर नहीं होता। देखो ये भी स्क्वायर नहीं है, ये स्क्वायर है, राइट ना, किसका, 8 का। बाकी और कोई स्क्वायर नहीं दिख रहा हमें, यानी कि स्क्वायर का लॉजिक यहाँ पे फॉलो नहीं होगा। नेक्स्ट ट्राई करते हैं, क्यूब का लॉजिक ट्राई करते हैं। देखिए क्यूब, यस, ये जो 8 है ये 2 का क्यूब होता है, 2 इंटू 2 इंटू 2, राइट।
Two into two into two, two two जा फोर एंड फोर टू जा एट। इसके बाद सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर भी किसी का स्क्वायर होता है, राइट? किसका स्क्वायर नहीं, क्यूब, ठीक है। फोर क्यूब क्या होता है? Sixty four, four into four into four, four four जा सिक्सटीन, फोर जा सिक्सटी फोर। इसके बाद एटी फोर देखिए ये किसी का क्यूब नहीं है। ट्वेंटी सेवन को ट्राई करते हैं, ये थ्री का क्यूब होता है, three cube, three into three nine and into three twenty seven, ठीक है। यानी कि यहाँ पे तीन नंबर जो हैं ये किसी ना किसी नंबर के क्यूब हैं, लेकिन जो ऑप्शन सी है ये किसी का क्यूब नहीं है, यानी कि परफेक्ट क्यूब नंबर नहीं है। इसलिए यहाँ पे जो आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी 84। ओके, सो इस क्वेश्चन का जो हमारा आंसर है वो क्या हो जाएगा? Option C. तो यहाँ पे I hope कि, अ, ये दोनों ही टॉपिक जो हैं आपको समझ में आए होंगे, और यहाँ पे आज का ये जो लेक्चर है यहीं पे ख़त्म होता है। तो इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो है आप प्रैक्टिस करें। Thank you so much.